भव्य बंधु, बड़ा मार्मिक प्रसंग है और पंचम काल में इससे अशुद्ध नहीं हो सकता कि जो मंदिर में बैठा करते हैं, उन्हें चौराहे पर बैठा पड़ना, बैठना पड़ रहा है। जो साधु समुदाय मंदिर में बैठ के कीर्तन करते हैं, उनको राजनीति करने वालों को समझाना पड़ रहा है कि धर्म नीति क्या होती है। कोई भी धर्म हो, उसके चार अंग होते हैं। एक उसको मानने वाले, जिसको आप श्रावक कहते हो। दूसरे वो ग्रंथ जिनसे पढ़ करके वो धर्म चलता है। तीसरे वो आयतन जहाँ वो धर्म की रक्षा करते हैं, धर्म का पठन पाठन करते हैं। और चौथे वो साधु वृंद जो उस धर्म का प्रचार करते हैं, आत्म कल्याण के साथ जगत का कल्याण करते हैं। लेकिन आज का वो क्षण आ चुका है जब ग्रंथों को जलाया जा रहा है, श्रावकों को बदला जा रहा है, आयतनों पर कब्जा किया जा रहा है और अब तो संतों पर भी ऐसी निर्मम हत्या की जा रही है। अपने अंतरंग में एक विचार जागृत करना, हमें धार्मिक एकता की ओर आना है, पारिवारिक एकता के साथ साथ। अगर कहीं आपके किसी परिवार के सदस्य के साथ ऐसा होता तो यहाँ चौराहे पर चके जाम होते, चौराहे पर बने किसी नेता की मूर्ति पुतला तोड़ दिया जाए तो दंगे हो जाते हैं, आग जननी हो जाती है। और दिगंबर मुनि के साथ इतना हो गया और देश का राजा शांत है, ये बहुत गलत बात है। चाहे कोई भी संप्रदाय का व्यक्ति हो, मेरी एक बात कहना है कि जो वृक्ष होता है जब बड़ा होता है तो उसकी शाखाएं फूट जाती हैं। धर्म जब सनातन धर्म आगे बढ़ा तो उसकी शाखाएं खुल गई। यहाँ एकता की कोई प्रसंग का कोई विकल्प ही नहीं है, सब यहाँ एक मंच पे बैठे हैं, इसका मतलब एक है। ये भारत की नैतिकता एक बात सिखाती है कि सुख के दिनों में किसी के साथ रहो ना रहो, दुख के जरूर में उसके साथ देने जाना भैया। मुझे तो बड़ा आश्चर्य इस बात का हो रहा है कि जिनको आप नोट देते हो और जिनको वोट देते हो, ऐसा एक भी व्यक्ति नहीं मिला अभी तक जो कह दे ये गलत काम हुआ है। विचार करना है, मतभेद होंगे, मनभेद नहीं रखना है। परस्पर में हो सकता है कि मत का भेद हो। दिशा मेरा अंबर है तो मैं दिगंबर हूं, श्वेत वस्त्र जिनके वो श्वेतांबर हैं, रक्त वस्त्र जिनके वो रक्तांबर हैं, लेकिन मेरा कहना है मतभेद हो सकता है, हमारे में मन भेद नहीं है।
भारत की सरकार से एक बात मेरा कहना है, कभी जैन संत कभी मांग नहीं करते। जैन संत कभी कोई मांग नहीं करते, लेकिन आज एक बात कहना है, मुनियों की रक्षा अगर समाप्त हो गई तो देश की रक्षा भी समाप्त हो जाएगी। इसलिए सरकार सबसे पहले जो हो चुका है उसकी मैं चर्चा नहीं करूँगा। आचार्य परमेष्ठी की निर्मम हत्या हुई है। ये वो राम का देश है, ये वो ऋषभ देव का देश है जहाँ मुनियों के उपसर्ग दूर किए जाते थे। पद्म पुराण जैन रामायण में बहुत सुंदर दृष्टांत आता है कि राम जब वनवास के लिए गए और उन्होंने दक्षिण का मार्ग तय किया कि जहाँ भरत का राज्य समाप्त हो जाएगा वहाँ अपन नया राज्य बसा लेंगे। तो रास्ते में वंशस्थली पर्वत पर दो दिगंबर मुनिराज ध्यानस्थ थे, कुलभूषण देशभूषण, और दैत्यों ने उनके ऊपर उपसर्ग किया, राक्षसों ने उपसर्ग किया। राम लक्ष्मण अपना धनुष लेकर के वहाँ उनकी रक्षा के लिए गए थे। ये वो राम का राज्य है जहाँ पर मुनियों की रक्षा की जाती है। और अब पंचम काल का शायद ऐसा दृश्य तो कभी सुनने में नहीं मिला। सरकार से हमारा कहना है कि या तो आदर्श सरकार बने या आदर्श नेता बने या नेतागिरी छोड़ करके धर्म नीति चालू कर दे। एक राज्य था, राज्य, वहाँ सभी धर्म के अनुयायी के लोग रहते थे, बड़ी प्रीति से रहते थे और वहाँ का राजा सबके साथ प्रीति रखता था। केवल नोट और वोट के समय काम नहीं आता था, अहरनिश काम आता था। जैन समाज जिस दिन आक्रोश में आ गई और कहीं टैक्स देना बंद कर दिया, लाले पड़ जाएँगे। सबसे एक बात कह देना भैया, जितने मीडिया कर्मी हैं, जो नहीं बिक पाई है मीडिया, उनसे बात करते हैं, और जो बिक गई है वो यहाँ होगी क्यों? सबसे पहले जितने लोग हैं ना, इन मीडिया चैनल जो बिक चुकी है उनको बैन करना, अब उनको देखना ही बंद कर दो। एक सुंदर कांच टूटता है ना भैया, तो धारदार हथियार बनता है। सज्जन व्यक्ति अगर बिगड़ जाए, संभालना मुश्किल हो जाता है। एक राजा अपने देश में, राज्य में सबको कैसे लेके चलता उससे सीखिए। एक राजा था, वो सारी प्रजा को एक साथ लेके चलता था, सभी को, जिनके जो धार्मिक कार्यक्रम है उनमें सारे सहयोग करता था।
हिंदुओं का जुलूस निकला। जवारे निकलते, जवारे आप क्या निकलते क्या? नहीं निकलते। हमारे एमपी तरफ़ निकलते हैं, वो नौ दुर्गा के समय वो ज्वारे लेके निकलते हैं, वो भाला वगैरह लगा के निकलते हैं। समाज ने, सकल समाज ने उनका सहयोग किया, राजा ने सहयोग किया। फिर एक दिन ऐसा आया, जैनों के रथ निकले। जैनों का रथ निकला और जहाँ से रथ निकलना था वहाँ एक बरगद का पेड़ था और रथ नहीं निकल पा रहा था। किसी ने कहा पेड़ काट लो। भैया, जिनको शांति चाहिए है उनके पास हजारों कारण हैं और जिनको अशांति चाहिए उनके पास लाखों कारण हैं। कुछ लोग उखड़ गए, बोले पेड़ नहीं कटेगा, कुछ बोले पेड़ कटेगा। अरे जिनका रथ निकला था उन्होंने कुछ कहा ही नहीं। वो जो राजनीति करने वाले आ गए उन्होंने कहा पेड़ कटेगा, एक ने कहा पेड़ नहीं कटेगा, और स्थिति ऐसी हो गई कि दंगे होने वाले थे। राजा स्वयं उतर के मैदान में आया, कहता आप दोनों जन दस दस बीस बीस फीट पीछे हो जाइए, हमारी जिम्मेदारी है, मैं कर लूंगा। भीड़ को छांटा गया, राजा ने जमीन खोद के नीचे कर दी, ना पेड़ कटा ना रथ रुका। आदर्श नेता ऐसा होता है जो सम्यक उपाय ढूंढता है, लेकिन ऐसा नहीं होता कि मुनियों पर उपसर्ग होता हो। भैया मेरे ऊपर भी कई बार हुआ है। हम बेंगलोर थे तो वहां पत्थर मारे गए, लोगों ने रोक करके गाली भी दी। कई बार ऐसी स्थिति हो गई कि प्राण बच गए, बड़ी बात है। मैं आपको अपने साथ की बता रहा हूं, 2018 की घटना। ये बेंगलोर में आरटी स्ट्रीट रोड है, वहां निकलना मुश्किल है भैया, वहां निकलना मुश्किल है। उस समय भी जो सनातनी वहां पर बंधु थे उन्होंने हमारी रक्षा की थी। उन्होंने मार्ग दिखाया कि आप इन्हीं इन गलियों से निकल जाइए तो बच जाएंगे। एक ऑटो वाला था, ऑटो वाला सनातनी, उसने रास्ता दिखाया था कि यहां से निकल जाइए। हम लोग तीन घंटे में, ढाई घंटे में 21 किलोमीटर चल के वहां से निकले थे। ऐसी परिस्थिति इस भारत में आ गई है जहां राम राज था, प्रजा सुखकारी थी, अब रावण राज है, प्रजा दुखकारी हो गई है। हमारी समाज सरकार से आज मांग कर रही है जैन बोर्ड का गठन हो, उसमें जैन साधुओं के लिए बिहार में उनकी सुरक्षा के लिए प्रबंध किया जाए। पूर्व में भी अन्य साधु संतों के लिए हत्या की गई और एक नया, सभी संतों से मेरी एक बात कहना है कि ये मीडिया आजकल ऐसी हो गई है, जो उसने बोल दिया वो परमात्मा है, सर्वज्ञ है। बोल दिए कि संत के पास पैसे थे, संत करेंगे क्या पैसे का?
श्रावक उनको भोजन देता है, श्रावक रुकने की जगह देता है, वस्त्र वो पहनते नहीं, पैसे का करेंगे क्या? और एक और तरीका, उनके चारित्र पर लांछन लगा दो ताकि संतों से श्रद्धा उठ जाए। हुआ क्या है किसी को नहीं पता, बस एक न्यूज़ चैनल ने बोल दिया, बाकी सबने कहा जय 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 है। हुआ हुआ में जी रहे हैं। किसी एक संत के चारित्र पर लांछन लगा दो। अरे भैया, अगर एक पटरी ट्रेन से उतरी है तो सभी उतरी नहीं मान लेना, और वो उतरी है कि उतारी गई है इसको भी जान लेना। चाहे किसी भी संप्रदाय के संत हों, मेरा एक बात कहना है भैया, आप समाज से कहना है, साधु संतों के चारित्र पर कभी लांछन मत लगाना। उनकी हत्या करना बड़ी दूर की बात है। ये वो जैन समाज की महिलाएँ हैं जो मंदिर से घर और घर से मंदिर जाती हैं। कैसा पाप का दिन आ गया है, उनको भी रोड पर आना पड़ रहा है। अपनी बात को मैं बहुत जल्दी विराम दे रहा हूं। सिर्फ काम आचार्य भगवान काम कुमार नंदी जी की हत्या पर नहीं है, हजारों साधु हमारे रोडों में एक्सीडेंट में मारे जाते हैं और कुछ लोग मार देते हैं, कुछ लोगों से हो जाता है। अगर आप लोग रक्षा नहीं कर पाए तो तुम लोगों का जैन होना, सनातनी होना, श्रावक होना किसी काम का नहीं है। जो सब कुछ छोड़ के तुम्हारे लिए निकले हैं, तुम उनकी रक्षा नहीं कर पाए तो क्या कर पाओगे? जिसने भी ये कृत्य किया है, हम तो उसको क्षमा करते हैं, प्रभु भी उसको क्षमा करते हैं, लेकिन आगे ऐसा कृत्य ना हो इसके लिए सरकार क्या कर रही है? आपको सांत्वना दी जाएगी, फिर आपसे नोट वोट लिया जाएगा, और आप लोग ऐसे हो कि अपने व्यवसाय की रक्षा के लिए वो नोट भी दोगे और वोट भी दोगे। अपने आप को एक बार धिक्कार लेना। आज अगर किसी जैन की दुकान खुली तो वो जैन कहलाने लायक नहीं रहेगा, ध्यान रखना। जब आपका साथ देने के लिए जब पूरा भारत खड़ा हो रहा है और तुम अगर व्यापार करो तो अपने आप को बोलना कि मैं, मुझसे बड़ा पापी कोई नहीं है कि मैं दुख के दिन में भी अपनों का साथ नहीं दे पा रहा हूं। सभी का आपने वक्तव्य सुना है, बस इतना मेरा कहना है, हमारे लिए जैन बोर्ड का गठन हो, हमारी पहली मांग। दूसरी बात, साधुओं की बिहार में पूर्ण रूप से प्रशासन सुरक्षा करे। और तीसरी बात, भारत के किसी भी कोने में संतों के विचरण में निषेध नहीं होना चाहिए, चाहे वो दिगंबर हो, श्वेतांबर हो या किसी भी संप्रदाय के हो।
जब हम किसी के धर्म पर आँच नहीं उठाते, हमारे धर्म पर भी आँच उठाने की किसी को ताकत नहीं है। जब तुम रक्षा नहीं कर सकते हो, जब तुमने जन्म नहीं दिया है, तो तुमको मारने का भी हक नहीं है। कहीं आपके साथ हो जाता तो क्या करते आप? साधु रोते नहीं हैं बाहर से, अंतरंग में जो उनके आँसू बहते हैं वो ही जानते हैं। मुझे खुशी इस बात की है, मुझे खुशी इस बात की है, लोग जिनको जैनों का शत्रु कहते थे, उन्होंने बताया है कि हम भी मित्र ही हैं, लोगों के कहने पर मत चलना, लोगों के कहने पर मत जीना भैया, ये तो दुनिया ऐसी है जीने नहीं देगी। शिव पुराण में कथानक आता है कि शंकर पार्वती जी नंदी के ऊपर बैठ के निकल रहे थे। उन्होंने कहा चलो देखते हैं दुनियादारी क्या है नीचे की, जो अपन ने सृष्टि की रचना की है उसकी क्या स्थिति हो गई है। दोनों एक साथ नंदी पर बैठे थे। एक व्यक्ति कहता है बताओ कैसे लोग हैं, दोनों वेश बदल कर बैठे थे। तो एक व्यक्ति कहता है देखो क्या स्थिति है, बेचारा एक बैल और दो दो बैठे हैं। शंकर जी बोले सही बात है, उतर गए। पार्वती जी बैठी थी, थोड़ी और आगे बढ़े, एक कहता है बताओ जनानी स्त्री को शर्म नहीं आ रही, पति नीचे चल रहा है और स्वयं बैठी है, बेचारी वो उतर गई, शंकर जी बैठ गए। थोड़ी और आगे बढ़े, बोले बताओ पुरुष को शर्म नहीं आ रही, स्त्री को पैदल चला रहा है। अब दोनों उतर गए। फिर आगे एक और कहता है मूर्ख जा रहे हैं, सवारी साथ में है, बैठ ही नहीं रहे। ये दुनिया है, कुछ ना कुछ जरूर कहेगी, इसके कहने पर मत जाना, जो धर्म कह रहा है उस पर पक्के रहना। अगर जैन मुनियों की रक्षा नहीं कर पाई भारत की सरकार, मुझे नहीं लगता देश के विश्व के नाश होने में समय लगेगा। जिन आगम में कहा है कि जिस दिन मुनियों के ऊपर उपसर्ग प्रारंभ हो जाए, पंचम काल का अंत आ जाएगा। कलयुग में जो कली काल और काला आने वाला है, ऐसा छठवां काल दुखमा दुखमा काल आएगा। हम कम हैं लेकिन हम में दम है। ध्यान रखना, एक बट के बीज का वृक्ष इतना छोटा है कि फूको तोड़ जाता है, लेकिन अगर वो भूमि के अंदर चला जाए पर्वत को भी दो टुकड़े कर देता है। अभी शांति से प्रदर्शन कर रहे हैं, प्रभु करे ऐसा कोई वो दिन ना आए कि अहिंसा का आ हटाना पड़ जाए।
सबसे एक ही बात कहना है, शांतिपूर्वक व्यवस्थित होकर के आज तक इतने जुलूस जैन समाज के निकल गए, इतने कार्यक्रम हो गए, कभी पुलिस वालों को कोई करना नहीं पड़ा कुछ काम। लेकिन आपके लिए शासन भी आज साथ में खड़ा है। अब मेरा कहना है, केवल बातों से काम नहीं चलेगा, सरकार अब एक्शन ले। पहले राजनीति के तहत चलते हुए जैनों और हिंदुओं को लड़ाया गया, कहां पर? शिखर जी के लिए। ये जितने महात्मन बैठे, मैं एक बात बताऊं आपको, वहां जो आदिवासी भाई हैं वो इतना प्यार करते हैं जैनों से, जैन लोग अपने छोटे बच्चों को उनको गोदी में दे देते हैं, पूरी यात्रा करने के बाद वो बच्चों को वापस करते हैं, कभी किसी साथ कोई गलत काम नहीं हुआ। और उन आदिवासी भाइयों के लिए कहते हैं कि वो जैनों के विरोधी हैं। ये राजनीति का पक्ष है, जैनों का और उदा, उदासियों, आदिवासियों का कोई भी पक्ष नहीं है। किसी ने मुझसे पूछा कि हिंदू राष्ट्र होना चाहिए, मैंने कहा राष्ट्र कोई भी हो अहिंसक होना चाहिए। जो मांस के टुकड़े खा रहे हैं उनके हाथों में क्या देश देंगे क्या? और जो मांस के टुकड़े बेचने के लिए साइन कर रहे हैं, ऐसे लोगों के हाथ में भी देश नहीं रहना चाहिए। धर्म की सुरक्षा ही देश की सुरक्षा है, इतना मेरा कहना है। आप सब अपने अपने हाथ में कितने लोग निर्णय लेकर के आए हैं कि हम जैन धर्म की रक्षा के लिए एकत्रित हुए हैं? हाँ तो उठा के एक बार बताओ कि आप कितने लोग हैं जो जैन धर्म की रक्षा के लिए इकट्ठे हुए हैं? पक्का? भैया एक बात ध्यान रखना, अपने प्राण जाए तो चले जाएं, धर्म की रक्षा के लिए जो चाहे बन पड़े वो कर पड़ना, किसी की जान मत लेना, लेकिन अपनी जान देना पड़ जाए तो पीछे मत हटना। आप सभी जैन धर्म की रक्षा के लिए यहां से सीधा मौन पूर्वक व्यवस्थित होकर के चलें। ये मत सोचना कि हम कितने आए हैं, ये सोचना हमारी बात में कितनी दम है। कोई माने ना माने, कोई माने ना माने, हमें इससे फर्क नहीं पड़ता। जब ऊपर भगवान के पास जाकर के बात लिखी जाएगी तो आप सबका नाम आग बुझाने वालों में लिखा जाएगा, आग लिखाने वालों में नहीं लिखा जाएगा। धर्म की रक्षा के लिए आप सभी एकत्रित हों और इस कार्यक्रम को व्यवस्थित रूप से जैसी रूपरेखा बनाई गई है वैसे भी किसी प्रकार की कोई हिंसा, किसी प्रकार का कोई उपद्रव कोई नहीं करेगा। अपन को अपनी बात रखना है। शेष आगे देखेंगे भगवान महावीर स्वामी की।